नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है Rishi Mishra और इंटरनेशनल रिलेशंस की इस सीरीज में आज मैं आपके साथ हाजिर हूं एक नए करंट और हॉट इशू के साथ कि क्या Taiwan ड्रैगन को कमजोर करने की एक कुंजी है, एक चाबी है। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ों पे ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। कल के वीडियोस और पुराने वीडियोस को मैंने देखा, उस पर लगातार आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं। मैं जो क्वेश्चंस पूछता हूं उसके आंसर आप में से कुछ लोग हैं जो बहुत अच्छी तरीके से इसको परफॉर्म कर रहे हैं। तो मेरा सिर्फ इतना कहना है कि जो मैं क्वेश्चन पूछता हूं और उसके आप जो जवाब देते हो उससे हमारे और आपके बीच में एक कॉन्वर्सेशन बिल्डअप होता है, जो आपके लिए भी फायदेमंद है, क्योंकि मेरे बीच में क्वेश्चन पूछने से आप अटेंटिव बने रहते हो, आप वीडियो पे ज़्यादा ध्यान देते हो। अक्सर ऐसा देखा गया है कि ऑनलाइन एजुकेशन में बच्चे ने वीडियो प्ले कर दिया तो वो बहुत ज़्यादा उस पर ध्यान नहीं दे पाता। लेकिन एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से अब चूंकि COVID-19 के बाद से यूपी ने अपने यहाँ एग्जाम करा दिए हैं और एक रास्ता खुल गया है, तो आप में से जो भी यूपी से हो या जो भी बाहर के क्षेत्रों से हो, वहाँ पे भी धीमे धीमे करके एग्जाम्स तो होने हैं। तो एग्जाम्स आपके नज़दीक आ रहे हैं और इंटरनेशनल रिलेशन एक हॉट इशू रहता है हमेशा से, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते हैं। और आज का टॉपिक भी मेरा ऐसा ही है जिसपे क्वेश्चन तो ज़रूर बनेगा, कोई भी एग्जाम हो आपका क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। तो मैं कल के कमेंट पढ़ रहा था, उसमें राजवीर रॉय जी और निर्मल चावला जी, इसके साथ ही साथ कई और बच्चे थे जिनके मैं नाम अभी एक का नाम शायद भूल रहा हूं, but they were doing a good job and they are doing it. So मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने और फ्रेंड्स को इस चैनल से जोड़िए, इस सीरीज से जोड़िए, और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि मैं नए नए वीडियोस करंट इश्यूज पे लाता रहूंगा। आप में से जो भी बच्चे कमेंट करेंगे उनका निश्चित रूप से फायदा होगा, क्योंकि जितनी बार आप अपनी नॉलेज को रिपीट करोगे, टाइप करोगे, मुंह से बोलोगे, तो उतनी ही बार वो चीज़ आपको याद होती चली जाएगी। इसीलिए ये चीज़ करते रहिए, हमारे आपके बीच में कॉन्वर्सेशन बना रहना बहुत ज़रूरी है। मेरा भी इंटरेस्ट बना रहेगा और इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी कि मैं आपके लिए नए नए इश्यूज पे वीडियोस बनाते रहूं। तो आज इस वीडियो में आप देख सकते हैं, ये हैं यूएस के हेल्थ सेक्रेटरी। ये बहुत बड़ी बात है, चार दशक दशक के बाद जब से यूएस ने China को खुश करने के लिए Taiwan के साथ अपने रिश्ते खत्म किए थे, उसके बाद से यूएस ने पहली बार अपने एक बड़े अधिकारी को चार दशक के बाद Taiwan की धरती पर उसकी लैंडिंग हुई है। तो इसलिए क्या Taiwan की मदद से या Taiwan को थोड़ा सा अपने तरफ करके हम लोग ड्रैगन को सबक सिखा सकते हैं? ड्रैगन का मतलब सिंपली China.
सो आप इस वीडियो में देखिए, इस चित्र में ये हैं Taiwan की इलेक्टेड प्रेसिडेंट मैडम जाई इंग, और ये बहुत ही ज़्यादा एंटी चाइनीज़ हैं, प्रो डेमोक्रेटिक हैं और ये शी जिनपिंग से बिल्कुल भी नहीं डरती हैं। ये स्ट्रेट फॉरवर्डली China को उसके घुटनों पर लाने में सक्षम हैं। और दूसरी तरफ हैं यूएस के हेल्थ सेक्रेटरी, जो चार दशक बाद एक बड़े अधिकारी हुए जिन्होंने Taiwan की यात्रा की। तो इस वीडियो के डिटेल में अब चलते हैं। ये Taiwan का नक्शा है, ये रहा Taiwan का नक्शा और ये है मेनलैंड China का नक्शा। तो आपके लिए मैं दिखा दूं, ये है Taiwan की राजधानी। यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो ये क्षेत्र है, ये छोटा सा आइलैंड नेशन है पहली बात, और ये Taiwan स्ट्रेट से मेनलैंड China से अलग होता है। ये रहा आपका China और ये रहा Taiwan, ठीक है। और आपकी जानकारी के लिए एक इंटरेस्टिंग चीज बता दूं कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो जापान के युद्ध में समर्पण करने के बाद यहां से वापस हुए थे, तो उनका हेलीकॉप्टर इसी Taiwan स्ट्रेट के ऊपर से जो उनका प्लेन था वो गायब हुआ था, जिसके बाद उनकी मृत्यु की खबरें आती हैं। हालांकि उसको लेकर के भी अपनी एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, तो मैं उसमें नहीं जाऊंगा, बट नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो प्लेन था वो भी इसी एरिया में आया था। ये है Taiwan की राजधानी Taipei, और Taiwan को एक सेपरेट नेशन के रूप में बहुत ही कम देशों ने विश्व के मान्यता देकर के रखी है। People, the nations usually call it Chinese Taipei, क्योंकि China को ये पसंद है और China को कोई भी नाराज नहीं करना चाहता। अब ये है मेनलैंड China का नक्शा और यहाँ पे ये रहा छोटा सा Taiwan. तो ये बेसिकली अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो ये China का ही हिस्सा रहा है, लेकिन ये Taiwan की हो गया, ये China की हो गया, इसकी स्टोरी पे भी अभी चर्चा करेंगे। तो एक बार मैं China का नक्शा आपको दिखा दूं। China के नक्शे में दो इंपॉर्टेंट प्रोविंस आप देखिए, एक रहा ये शिनजियांग प्रोविंस और एक रहा ये तिब्बत प्रोविंस। तो एक बात गौर करने वाली है कि China का जो ये पूरा, यहां से अगर आप एक बाउंड्री खींच दो तो इसके ईस्ट में, इसके वेस्ट में जो भी China का है पार्ट, मतलब ये पूरा का पूरा जो पार्ट है China का और ये जो पूरा का पूरा पार्ट है, इसमें आपको हैवी डिस्पैरिटीज देखने को मिलेंगी। चाइनीज सिविलाइजेशन इस हिस्से में हमेशा से रही है। ये इनके मेन मेन जितने भी यहाँ पे इनके, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहा आपका शंघाई और ये इनर मंगोलिया हो गया, इनकी राजधानी भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। ये शंघाई इनका एक इम्पॉर्टेंट है, और फूजियान भी यहीं पे आपको मिल जाएगा, वुहान भी यहीं पे आपको मिल जाएगा। तो इनकी सिविलाइजेशन और इनकी पूरी की पूरी, ये रहा China का राजधानी Beijing. So it is the Chinese capital of Beijing. और जितने भी पोर्ट सिटीज हैं यहीं से इनका पूरा का पूरा ट्रेड होता था, यहीं से इनका पूरा का पूरा शासन चलता था।
और ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, इसको तिब्बत को तो बेसिकली इन्होंने कब्जाया, कभी भी तिब्बत इनके पूरे कब्जे में नहीं था, ये ऑटोनॉमस रीजन था। और शिनजियांग इन्होंने, ये वो वही प्रांत है जहां पे वीगर मुसलमान रहते हैं। वीगर मुसलमान की कहानी आप सबको पता है कि कैसे China ने कॉन्सेंट्रेशन कैंप बना करके रखे हैं। जी हाँ, नाजी जर्मनी ने जैसे ज्यूज के खिलाफ कॉन्सेंट्रेशन कैंप बनाए थे, वैसे ही वीगर मुसलमानों के खिलाफ कॉन्सेंट्रेशन कैंप बना के रखा है। और इनके यहाँ हैन चाइनीज, हैन चाइनीज मतलब जो चाइनीज की मुख्य नस्ल है, उसको यहाँ पे ला करके इनको बसा करके ये पूरे के पूरे क्षेत्र की डेमोग्राफी बदलना चाहते हैं। सो ये रहा China का नक्शा और ये रहा Taiwan. एक बेसिक जानकारी आपको आई होप हो गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। व्हाट हैज हैपेंड, अभी क्या हुआ कि कल ही की बात है कि यूएस के हेल्थ सेक्रेटरी जिनका नाम है एलेक्स अजार, इन्होंने Taiwan विजिट किया। अब Taiwan क्यों विजिट किया? देखिए, जो ऑफिशियल रीजन दिया गया वो ये था कि Taiwan is the is one of the few nation, Taiwan उन कुछ चुनिंदा देशों में से एक है जिसने COVID-19 पैंडेमिक के समय एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस किया है। मतलब अगर आप Taiwan का रेशियो देखो, वहां का आर नॉट देखो, वहां में वायरस का कम्युनिटी ट्रांसमिशन देखो, तो इट्स जस्ट निल। कुछ ही देश हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, जिसमें Taiwan का नाम आप ले सकते हो, साउथ कोरिया का नाम ले सकते हो, जापान का नाम ले सकते हो, वियतनाम का नाम ले सकते हो। और इसके कारण भी है, चूंकि ये देश China के साथ प्रॉक्सिमिटी में लगे हुए हैं, तो जब सार्स सीओवी आया था 2002-2003 में, तब भी इन देशों में उसके केसेस आए थे। तो इनके यहाँ मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग करना, ये एक कल्चर का हिस्सा है। इनको मास्क लगाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे देश की तरह नहीं है इंडिया में कि लोगों ने मास्क को अपने मुंह से निकाल करके नीचे चिन पे लटकाया है या सिर्फ दिखाने के लिए लगाया है या नाक को प्रॉपरली ढका नहीं है, तो उससे वायरस थोड़ी ना जाएगा। वायरस तो जाएगा जब आपने प्रॉपरली अपनी नोज को, अपने माउथ को कवर करके रखा है और आप बार बार उसको टच नहीं कर रहे हो, सैनिटाइजर सैनिटाइजेशन आप रेगुलरली कर रहे हो, वायरस बेसिकली उससे कंटेन होगा। ऐसा करने से कुछ नहीं होगा, ये बेसिकली एक दिखावा है जिसको ना करने में ही भलाई है। तो Taiwan की इस कंडीशन की वजह से कि वहां पे इतना अच्छा हेल्थ सिस्टम है, वहां पे उन लोगों ने इतने अच्छे से कंटेन किया, और अमेरिका का हाल तो आप जान ही रहे हो, पाँच मिलियन केसेस हो चुके हैं। कल का मेरा अमेरिका का वीडियो, उसमें मैंने ये बताया भी था कि पाँच मिलियन केसेस और एक लाख साठ हजार, one hundred and sixty thousand deaths हो चुकी हैं। कोई सोच भी नहीं सकता कि अमेरिका सुपर पावर, एक लाख साठ हजार लोग मर जाएंगे एक ना दिखने वाले वायरस से। So it's quite a contradictory remark. इन्होंने वहां जाकर के Taiwan की राष्ट्रपति मैडम जाई इंग वेन, इनका नाम याद रखिएगा जाई इंग वेन, तो इनसे बात की और पूरी तरीके से Trump एडमिनिस्ट्रेशन का जो सपोर्ट है इस डेमोक्रेटिक आइलैंड के लिए उसको ग्रांट किया कि हम आपको सपोर्ट करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे एक चीज गलत हो गई है, ये 1979 होगा, ये प्रॉपरली प्रिंट नहीं हुआ है, आपके लिए मैं बता दूं, I am sorry for this, ये 1979 है। तो ये बात नोट करने वाली है कि 1979 के बाद 41 सालों के बाद, यानी कि चार दशक, फोर डिकेड्स के बाद, जब वॉशिंगटन ने अपने सारे रिश्ते Taipei से खत्म कर दिए थे China को खुश करने के लिए, उसके बाद पहली बार इतने बड़े लेवल की कोई मीटिंग या कोई डेलीगेटरी विजिट हुई है। Trump और पॉम्पियो ने, माइक पॉम्पियो अमेरिका के क्या है, कोई मुझे बताए कमेंट थ्रेड में। तो Trump और पॉम्पियो ने सपोर्ट किया है Taiwan का जो स्टेटस है, डब्ल्यू एच ए का यहाँ पे मतलब है वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, वहां पे एक ऑब्जर्वर के रूप में। तो बेसिकली है क्या कि वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, जिसमें आपको पता है इस बार के जो प्रेसिडेंट हैं वो भारत के स्वास्थ्य मंत्री हैं। भारत के स्वास्थ्य मंत्री जो इस बार के प्रेसिडेंट हैं, उनका नाम कोई कमेंट थ्रेड में मुझे बताए। Indian health minister who is currently the chairman of World Health Assembly of the World Health Organization, please somebody put the name into comment box. तो इनको ऑब्जर्वर के रूप में Taiwan को एक स्टेटस देने के लिए, देखिए हुआ क्या कि Taiwan पहले ऑब्जर्वर के रूप में एक मेंबर था, डब्ल्यू एच ओ का एक मेंबर था, लेकिन China के लगातार दबाव डालने के बाद इसको मेंबर के रूप में हटा दिया गया। Taiwan का सिंपली कहना है कि भाई अगर हमें मदद करनी है तो मदद करने में तो आप हम पे कोई प्रतिबंध लगा ही नहीं सकते ना, ये तो इंटरनेशनल रूल्स का उल्लंघन है, इंटरनेशनल नॉर्म्स का उल्लंघन है। अब इसमें देखना है कि आगे क्या होगा। स्टेटमेंट बाय प्रेसिडेंट जाई इंग, तो ये उनका स्टेटमेंट था, आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं। ये पूरा का पूरा उनका स्टेटमेंट था जिसमें बेसिकली उन्होंने वही कहा है जो मैंने अभी बोला। ये उनका पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, मैंने एज इट इज उठा लिया है इसे। बीजिंग ने बहुत ज्यादा गुस्से में कहा है, बीजिंग का दिमाग एकदम पूरी तरीके से फिर चुका है और उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने कंडेम किया है इस विजिट को। ये विजिट की स्पेलिंग गलत हो गई है, मैं ठीक कर दूंगा। देखिए ये छोटी मोटी मिस्टेक्स होती रहेंगी, but I always try to improve and जो भी ऐसी चीज़ें मुझे दिख जाएंगी वो मैं यहीं पे ठीक कर दूंगा। और बाई चांस मेरे मुंह से कुछ स्पेल हो गया रॉन्गली तो मैं बाद में उसे चैनल के इसी वीडियो के पिन्ड कमेंट में मेंशन करा दूंगा, जैसे उस दिन सऊदी अरब वाले वीडियो में मैंने सऊदी अरब की कैपिटल गलत बताई थी, तो बाद में मुझे जैसे ही उस चीज़ का एहसास हुआ मैंने तुरंत उसको रखवा दिया। आप चिंता मत करिए, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं होगी जो मिस आउट हो जाए, थोड़ी देर बाद ही सही वो चीज़ स्पेसिफिकली सही करके दोबारा डाल दी जाएगी। और आप में से अगर कोई पहले ही उसे बता दोगे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, इससे सबका फायदा होगा। भाई हमारा आपका यही तो उद्देश्य है कि किसी का नुकसान ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान बटे, तो ज्ञान बांटिए। और फिर ये इन्होंने यहाँ पे कहा है कि अनस्पेसिफाइड रिटेलिएशन, मतलब मैं बता नहीं सकता कि मैं कैसे बदला लूंगा, कैसे प्रहार करूंगा, कैसे प्रतिघात करूंगा, लेकिन मैं करूंगा जरूर। China ने देखिए और क्या किया, China की बदमाशी देखिए कि China ने अपने जे इलेवन और जे टेन फाइटर एयरक्राफ्ट को जो छोटी सी ये धारा है, ये मैं दिखा देता हूं आपको फिर से। ये देखिए आप, छोटा सा ये पूरा का पूरा हिस्सा है, ये कितना हिस्सा है, ये छोटा सा एक नैरो स्ट्रेट है और ये होती है Taiwan स्ट्रेट। मैंने बताया था मेनलैंड China को Taiwan से अलग करती है Taiwan स्ट्रेट। ये भी आपका स्टैटिक जीके का क्वेश्चन हो सकता है, स्टैटिक ज्योग्राफी का क्वेश्चन हो सकता है। तो इस छोटी सी जो पूरी की पूरी नैरो स्ट्रिप है वाटर की, यहाँ पे अपने फाइटर जेट उड़ा दिए, जिसको बाद में Taiwan के जेट्स ने वापस भेज दिया। हालांकि कोई लड़ाई नहीं होती है, लेकिन इधर से उनके उड़ते हैं तो उधर से उनके भी उड़ जाते हैं, तो पहले वाले China वाले भाग जाते हैं। वो क्या करेंगे, वो सिर्फ डराने आते हैं। अगर उनको सामने से पता चल गया कि आप भी इक्वली पावरफुल हो या आप भी उनको डरा सकते हो तो वो भाग जाएंगे। सिंपली यही उन्होंने किया गलवान में, जब भारतीय सैनिकों ने रिटेलिएट किया तो चाइनीज भाग गए और कितने मरे ये तो कोई जानता भी नहीं है। China Taiwan के रिलेशंस को देख लेते हैं। Taiwan ये जो टर्म है, सबसे पहले इसका नाम था फॉर्मोसा, इसे फॉर्मोसा ही कहते थे इस पूरे के पूरे आइलैंड को। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की भी आप अगर कोई सीरीज देखोगे या मूवी देखोगे तो भी उसमें फॉर्मोसा ही आपको मिलेगा। तो पुर्तगालियों का दिया हुआ ये नाम है सोलहवीं शताब्दी में। चाइनीज सिविल वॉर जो वहां की आखिरी किंग डायनेस्टी के खात्मे के बाद 1911 से शुरू हुई, जिसमें first world war second world war दोनों हुआ, वो नेशनलिस्ट के बीच में और कम्युनिस्ट के बीच में लड़ी गई थी। नेशनलिस्ट के जो लीडर थे वो थे चियान काई शेक और चियान काई शेक, चियान काई शेक, China का एन पहले हो जाएगा, चियान काई शेक। और कम्युनिस्ट के जो लीडर थे वो थे माओ जेडोंग, जो China के पहले राष्ट्रपति बने। तो अभी तक कितने चाइनीज प्रीमियर हुए हैं या चाइनीज राष्ट्रपति हुए हैं, कोई मुझे बताइए ये कमेंट थ्रेड में कि कितने चाइनीज राष्ट्रपति हुए हैं। तो ये माओ जेडोंग साहब थे, इन्होंने क्या किया कि चियान काई शेक को फोर्स किया कि आप यहां से निकलो, और ये मेनलैंड China छोड़ करके चियान काई शेक जब ये हार गए सिविल वॉर, तो ये मेनलैंड छोड़ करके उस Taiwan जैसे छोटे से द्वीप पे पहुंच गए। उसके बाद अमेरिका ने रिपब्लिक China को सपोर्ट किया। रिपब्लिक China का मतलब होता है Taiwan और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China का मतलब होता है मेनलैंड China, आज का China, शी जिनपिंग का China. और रिपब्लिक China को ही पी फाइव मेंबर यानी कि परमानेंट फाइव मेंबर जो यूएनएससी में होते हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, उसके पांच मेंबर में से एक के रूप में जगह दी। तो पी फाइव मेंबर में एक तो चलिए हो गया रिपब्लिक China, जो बाद में बन जाएगा कम्युनिस्ट China. बाकी चार देश कौन है, कोई कमेंट थ्रेड में मुझे बताए। फिर बाद में क्या हुआ कि परिस्थितियां बदलने लगी। China और यूएसएसआर के बीच में एक झगड़ा हो गया, एक फ्रिक्शन हो गया कम्युनिस्ट मूवमेंट में, जब निकिता खुरुश्चेव यूएसएसआर के राष्ट्रपति के रूप में आते हैं और वो डी स्टालिनाइजेशन शुरू करते हैं, तो China माओ जेडोंग और निकिता खुरुश्चेव के बीच में नहीं बनती है, तो China अलग हो जाता है। अब China जब अलग होता है तो चूंकि कोल्ड वॉर चल रही होती है, तो प्रेसिडेंट निक्सन, ये वही निक्सन है जिसने इंदिरा गांधी को विच कहा था, चुड़ैल कहा था। तो इन्होंने क्या किया कि China की विजिट कर डाली और पूरी दुनिया को शॉक कर दिया। और इस विजिट में पर्दे के पीछे से रोल प्ले किया था पाकिस्तान ने। और इस पूरी की पूरी विजिट का जो मास्टरमाइंड था वो था हेनरी किसिंगर, जो भी पिछले वर्ष भारत आया था और प्रधानमंत्री मोदी के साथ उसने फोटो खिंचाई थी। ये भारत का पक्का दुश्मन था, ये इंदिरा गांधी से बहुत नफरत करता था। इसी ने 1971 की लड़ाई में पूरा का पूरा कोशिश की कि भारत को खत्म कर दिया जाए। यूएस का जो सातवां बेड़ा था, उनका जो पूरा का पूरा न्यूक्लियर सबमरीन था वो बे ऑफ बंगाल में आ गया था। अगर हमारा रशिया के साथ सपोर्ट ना होता, वो फ्रेंडशिप की ट्रीटी ना होती, तो यूएस से डेफिनेटली हम पे अटैक करता और फिर हमारा क्या होता ये हम भी नहीं जानते। इसलिए हेनरी किसिंगर तो भारत का दुश्मन है, ये आप सब इसको लेकर के कोई डाउट मत रखिए। और ये हमेशा से प्रो चाइनीज है, ये आज भी बंदा यही बोलता है कि China और अमेरिका के रिश्ते अच्छे होने चाहिए। अब ऐसा क्यों है ये यही बता सकते हैं। बाद में China का जैसे जैसे कद बढ़ता चला गया, जैसे जैसे उसकी धमक बढ़ती चली गई, China ग्लोबल सप्लाई चेन का मालिक हो गया, तो लोगों ने, जो देश थे उन्होंने धीमे धीमे Taiwan के साथ अपने डिप्लोमेटिक टाइज खत्म करने चालू कर दिए। China Taiwan को अपना इंटीग्रल पार्ट बताता है और उसको चाइनीज Taipei के रूप में बताता है। जैसे भारत का एयर इंडिया का विमान है तो अगर वो Taiwan के लिए जा रहा है तो उसमें चाइनीज Taipei लिखा होगा, उसमें Taiwan नहीं लिखा होगा। China से इतर, China तो ऑटोक्रेटिक है, पूरी की पूरी क्लोज्ड सोसाइटी है। Taiwan एक फ्री सोसाइटी है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, वहाँ की इकोनॉमी भी उनके लोगों के हिसाब से बहुत मजबूत है और प्रॉस्पेरिटी है वहाँ पे। जो माइक्रोचिप कंपनीज हैं, एक छोटे से मोबाइल फोन से लेकर के बड़े बड़े जहाज बनाने में जिस माइक्रोचिप का इस्तेमाल होता है, जो ब्रेन होती है पूरी की पूरी मशीन की, वो पूरी दुनिया में सबसे बेस्ट Taiwan में मौजूद हैं। अमेरिका, जापान जैसे देश भी इनका सहयोग लेते हैं और ये वर्ल्ड फेमस हैं। और आज के जो कॉमन ताइवानीज हैं वो बहुत ज़्यादा खिलाफत में हैं जो ऑटोक्रेटिक चाइनीज रिजीम है उसके। Due to fear of China, many few specially small nations identify Taiwan. तो ये एक Taiwan सरकार का ही, उन्हीं की फॉरेन मिनिस्ट्री का एक सोर्स है जिससे मैं लेकर के आया हूं ये कटआउट। आप इसमें देख सकते हो छोटे छोटे देश, जैसे कि ये आप देख सकते हो सेंट्रल अमेरिका के देश, जिसमें गुआटेमाला, बेलीज, होंडुरास, निकारागुआ, हेती, ये सारे देश हैं। पराग्वे एक बड़ा देश आपको मिल जाएगा, हालांकि साइज में तो बहुत ज्यादा नहीं है। वेटिकन, ईस्वातिनी, ये सारे देश ही हैं। सोलोमन आइलैंड्स हैं, नारू है, मार्शल आइलैंड्स है, केवल इन्हीं के संबंध है। ये ऑफिशियली Taiwan को रिकॉग्नाइज करते हैं, इनके रिकॉग्नाइज करने से कुछ नहीं होता। कोई भी बड़ी पावर आप इसमें देख लीजिए, कोई भी बड़ी पावर ऐसी नहीं है जो Taiwan को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करती है। और सिर्फ सत्रह देश हैं टोटल, 192, 193 देशों में सिर्फ सत्रह देश हैं। Why China fears of Taiwan? China को Taiwan से खतरा क्यों है? China को हर उस चीज से खतरा है जो डेमोक्रेटिक है, जो पॉपुलर सपोर्ट पर बेस्ड है और जो ओपन है अपने नेचर में। China ने बहुत बार कोशिश की, माओ जेडोंग के समय से ही China ने बहुत बार कोशिश की है कि हम Taiwan पे मिलिटरीली हमला कर दें, जैसे कि उन्होंने तिब्बत पे किया, और इसको हम अपनी अपने पूरे के पूरे क्षेत्र में मिला लें। लेकिन कभी भी उसकी हिम्मत नहीं हुई ऐसा करने की, क्योंकि पहले तो यूएस ने शील्ड प्रोवाइड करके रखी थी कि भैया इधर आना भी मत, और दूसरी बार जब धीमे धीमे Taiwan खुद से आत्मनिर्भर होना होने लगा तो वहां पे करेज और रेजिस्टेंस यानी कि विरोध ताइवानीज पब्लिक ने जो दिखाया, तो उसके बाद से China की हिम्मत नहीं हुई। तिब्बत, हांगकांग, मकाओ या शिनजियांग में जो China की एट्रोसिटीज हैं उससे सबक लेते हुए Taiwan ने अपने आप को वोकल बनाया। किसी भी प्लेटफॉर्म पे Taiwan का छोटे से छोटा लीडर भी चाइनीज शी जिनपिंग को भी क्रिटिसाइज करने से नहीं चूकता। ताइवानीज बिल्कुल भी चाइनीज ऑटोक्रेटिक रूल से नहीं डरते हैं, और जो चाइनीज ऑटोक्रेटिक रूल से नहीं डरता वो सच में उसके अंदर बहुत साहस होता है। आज जो सिटिंग प्रेसिडेंट है मैडम जाई, ये दोबारा इसी वर्ष चुनाव जीत करके आई हैं। बीजिंग ने पूरा कोशिश की, सीपीसी यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China ने पूरी कोशिश की कि ये जीत के ना आए क्योंकि ये प्रो चाइनीज नहीं है, लेकिन चाइनीज पार्टी उतना बड़ा उनका ऑर्गेनाइजेशन इनको हरा ना सका। क्या इंडिया को भी अपने रिलेशंस Taiwan के साथ एस्टेब्लिश करने चाहिए? तो क्या ऐसा होना चाहिए? तो आप में से बहुत लोग कहोगे कि नहीं ऐसा होना चाहिए, क्या दिक्कत है, हम क्यों नहीं कर सकते हैं। बट यहाँ पे सोशल मीडिया पे बैठ करके, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे बैठ करके बोलना बहुत आसान है, बट आपको रियल स्टैटिस्टिक्स देखनी पड़ेंगी, या गुणा भाग करना पड़ेगा, पूरा हिसाब करना पड़ेगा। तो क्या आपको लगता है चौंतीस सौ किलोमीटर का जो आपका लॉन्ग डिस्प्यूटेड बॉर्डर है, आज तक जिसपे पता नहीं कि अरुणाचल किसका है, जिसपे पता नहीं कि लद्दाख किसका है, China तो भूटान को भी अपना बताता था, सिक्किम को भी अपना बताता है, China ने इतना कंफ्यूज करके रखा है। तो क्या आप एक ऐसे देश को जो आपके सर पे बैठा हुआ है हिमालय पे, ठीक है, और उसने अभी गलवान में क्या किया आपने देखा, भले उनके सैनिक मारे गए, लेकिन भैया सैनिक तो हमारे भी मारे गए, तो क्या आप चाहते हो कि फिर से ऐसे सैनिक मारे जाएं, हम Taiwan को रिकॉग्नाइज करें, वो फिर से हमला करें और फिर से मारे जाएं? उनके कितने भी मरे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। शी जिनपिंग के खिलाफ बोलने वाला कोई नहीं है, जितने सैनिक उनके मरते हैं उससे ज्यादा लोग तो उनके देश में डेली जेल में डाल दिए जाते हैं। China का जो अपना डिफेंस बजट है उससे ज्यादा इंटरनल सिक्योरिटी का बजट है, जो पुलिसिंग है, जो पूरा का पूरा चाइनीज एक वॉल है कि यहां से कोई भी रिवॉल्ट ना हो जाए, तो चाइनीज इंटरनल रिवॉल्ट से बहुत डरते हैं। तो आप क्या उनको नाराज करना चाहोगे? बिल्कुल भी नहीं। आपकी डायरेक्ट सीमा लगती है चौंतीस सौ किलोमीटर की, तो ये काम तो नहीं करना है। हाँ, आप लोअर लेवल के अपने रिलेशंस एस्टेब्लिश कर सकते हो Taiwan की सरकार के साथ, आप उनसे ट्रेड बढ़ा सकते हो, आप उनकी मदद ले सकते हो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज को सेटअप करने में, जो कि भारत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको इंडस्ट्रीज में मालिक बनना है, अगर आपको जॉब्स, अच्छी जॉब्स कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे फॉर्मल सेक्टर की जॉब्स प्रोवाइड करनी है अपनी जो इतनी बड़ी एम्प्लॉयमेंट मांगने वाली जनता है उसको, तो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में आपको बादशाहत कायम करनी पड़ेगी। मोबाइल आपके बने, 90% एसी के जो कंप्रेसर China से आ रहे हैं वो आपकी तरफ से जाएं, वॉशिंग मशीन के जितने भी इक्विपमेंट्स हैं वो China से आ रहे हैं वो आपकी तरफ से पूरी दुनिया को जाने चाहिए। तो इसके लिए आपको Taiwan के सपोर्ट की जरूरत पड़ सकती है।
Taiwan बेनिफिशियल हो सकता है ना सिर्फ China को कंटेन करने के लिए। हाँ, इतने अगर आपने रिलेशंस बनाए तो China को भी लगेगा कि भैया भारत तो जाग गया है, वो तो अब ऐसा कर रहा है, कल को वो दलाई लामा का इस्तेमाल कर सकता है। तो China को चेक करने के लिए बहुत कुछ है आपके पास। इंडियन ओशन रीजन में आप मलक्का स्ट्रेट पे अपने तीन जहाज घुमाइए, China की हालत खराब हो जाएगी, क्योंकि उसे पता है कि इंडिया के पास पूरा का पूरा प्राइम लोकेशन है इंडियन ओशन में और इंडिया के पास वो कैपेबिलिटी है, उसकी नेवी बहुत मजबूत है। तो आप ड्रैगन को सबक सिखा सकते हो कि अगर उन्होंने अपनी मिसचीफ चालू रखी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, तो भारत के पास भी उसके क्यूवर में, उसके तरकश में बहुत से ऐसे बाण हैं जो China की टेंशन को बढ़ा देगा। सो इसी के साथ इस वीडियो का अंत होता है। टीम पीटी की तरफ से ये ब्यूटीफुल कोर्सेज आप ही के लिए हैं, इसमें एनरोल कीजिए और इसका लाभ उठाइए। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। थोड़ा सा बड़ा हो गया है बट आई होप इसमें काफ़ी कुछ है जानने के लिए, सीखने के लिए। कल फिर मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।